दोस्तों यह एक बकरी के बच्चे में कॉपर डिफिसियंसी का कंजनेटल केस है। कॉपर डिफिसियंसी को स्वायब एक के नाम से भी जाना जाता है। यानि कि इसमें पीछे के पैरो में अस्पास्टिक परालेसिस आती है और प्रोग्रेसी परालेसिस होती है। और इसे इंजोटिक अटक्सिय कहा जाता है। यहां आप देख रहे हैं कि पीछे के पैरो इसके अस्पास्टिक है और यह सही ढंग से चल नहीं पा रहा है। अन्कॉडिनेटिट गेट है। स्पास्टिक का मतलब है कि खीचा हुआ पैरो जैसे आहां आप देख पा रहा है। इसके ट्रीटमेंट के लिए आप इसमें इंजेक्टेवल ट्रेस मिनरल्स यानि की कॉपर मैंगने जिंक और सेलेनियम के जो इंजेक्शन आते हैं। उनका 0.25 ml सिंगल सॉर्ट दे करके उसके साथ में आप निरो टॉनिक्स जो पॉली विटामिन्स आते हैं विटामिन B कॉंप्लेक्स आते हैं। उनका इस्तिमाल करके बड़े आसानी से कर सकते हैं।